हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho। दोस्तों, आज की यह वीडियो भी हमारी Business Communication के बारे में है। इस Business Communication के अंदर हमारा एक चैप्टर है Interview. इसमें हम समझते हैं कि Interview किसे कहते हैं, Interview क्या होता है, इसकी मीनिंग क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है और इस Interview के objective क्या होते हैं या Interview क्यों किया जाता है। तो इन्हीं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, यह जो वर्ड है Interview, इस Interview के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि जब हम किसी तरह की जॉब के लिए जाते हैं तो वहाँ पर हम अपनी क्वालिफिकेशन और स्किल को शो करते हैं, बताते हैं और वहाँ पर हमसे हमारी फील्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस किए जाते हैं और हम अपनी फील्ड और अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर उन क्वेश्चंस का आंसर देते हैं, जवाब देते हैं। तो इसी तरीके से हमारा वहाँ पर उस कंपनी में सिलेक्शन हो पाता है या हायरिंग होती है। तो इसी Interview को हम एक प्रॉपर तरीके से इसकी मीनिंग, डेफिनेशन, इसके objective के साथ हम यहाँ पर इस वीडियो में समझेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी मीनिंग जानते हैं। An interview means a face to face interaction between the interviewer and the candidate slash candidates so as to obtain desired information from him और देम। अब इसका मतलब है कि Interview एक ऐसा डिस्कशन है जो दो लोगों के बीच होता है। यह एक फेस टू फेस मतलब आमने सामने एक इंटरेक्शन है, बातचीत है, जिसमें interviewer होता है और कैंडिडेट होते हैं या कैंडिडेट्स होते हैं, यानी कोई एक पर्सन भी हो सकता है और कई लोग भी हो सकते हैं जिनसे Interview लिया जा रहा है। तो वह जो interviewer होता है, जो क्वेश्चंस करता है, तो वह जिस तरह की इंफॉर्मेशन चाहता है वह उसे मिल सके, तो इसके लिए वह Interview लेता है, यानी वह लोगों से इंटरेक्शन करता है ताकि वह सही कैंडिडेट को उस जॉब के लिए अपॉइंट कर सके जिसके लिए वह सुटेबल हों। इसमें एक तरह से एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई दोनों एक दूसरे से मिलते हैं, अपने आइडियाज़ या व्यूज़ को एक्सचेंज करते हैं और फिर वह एम्प्लॉयर उस एम्प्लॉई को हायर करता है, यानी उसे सेलेक्ट करता है ताकि वह उस कंपनी में काम कर सके। जब Interview लिया जाता है या जो Interview की प्रोसेस होती है उसमें ये दो वर्ड कॉमन होते हैं। एक पहला है interviewer और दूसरा interviewee। अगर हम बात करें interviewer की, the person who ask the questions, तो interviewer वो होता है जो क्वेश्चंस पूछता है, जो लोगों से क्वेश्चन करता है। और interviewee, the person who answers the questions, वह पर्सन जो उस क्वेश्चन का आंसर देता है, उसका जवाब देता है। इन शॉर्ट हम यह कह सकते हैं, interview is an interaction between two or more person for a specific purpose. Interview दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए, विशिष्ट उद्देश्य के लिए की गई बातचीत है। तो यह तो हो गई Interview की मीनिंग। अब आइए आगे जानते हैं कि इस Interview की डेफिनेशन क्या है। इसकी एक छोटी सी हम डेफिनेशन देखते हैं। तो यहाँ इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है।
An interview is a procedure designed to obtain information from a person's oral response to oral inquiries. यह डिफिनीशन है according to Gary Dessler. Gary Dessler ने यह डिफिनीशन दी है। तो इस डिफिनीशन का अर्थ यह है कि interview एक ऐसी प्रोसेस है जिसे किसी व्यक्ति की मौखिक पूछताछ के मौखिक जवाब से जानकारी प्राप्त करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। मतलब ओरली ही उससे इंक्वायरी करते हैं या सवाल पूछते हैं जिसमें वह सामने वाला पर्सन ओरली ही जवाब देता है। तो यही एक interview की छोटी सी डेफिनेशन है। तो interview की मीनिंग और डेफिनेशन के बारे में अब हम समझ चुके हैं। अब आइए आगे जानते हैं इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में कि interview क्यों किया जाता है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, उद्देश्य क्या हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है objectives ऑफ इंटरव्यूज़। यहाँ इसके कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इनको हम एक एक करके समझते हैं। इसमें इसका सबसे पहला पॉइंट है verifying the facts provided by the candidate in their resume, cover letter and job application. जो कैंडिडेट interview के लिए आया हुआ है, जो उसका रिज्यूमे, कवर लेटर या जॉब एप्लीकेशन में जो चीज़ें लिखी हुई हैं, जो क्वालिफिकेशन उसमें लिखी है और जो डिटेल्स उसमें दी हुई हैं, तो उसे वेरीफाई किया जाता है कि वह सही है या फिर नहीं। तो इसमें उस पर्सन की नॉलेज यानी ज्ञान और उसकी योग्यता का मूल्यांकन किया जाता है, तो इसलिए interview किया जाता है। तो इसका दूसरा objective है understanding the candidate's motivation and intention of pursuing a job. इस interview के माध्यम से यह समझा जाता है कि उस कैंडिडेट की जॉब करने के लिए क्या मोटिवेशन है, वह क्यों जॉब करना चाहता है, क्या मेन मोटिव उसका पैसा कमाना है या फिर लाइफ में उसे कुछ अचीव करना है। तो इस तरह उसके व्यवहार और व्यक्ति को उसमें समझा जाता है। इसका नेक्स्ट है checking the candidate's suitability for the job in terms of their personality and attitude. इस interview के लिए यह चेक किया जाता है कि वह कैंडिडेट जॉब के लिए सूटेबल है या फिर नहीं, उसकी ओवरऑल पर्सनालिटी क्या है, उसका बिहेवियर कैसा है, उसके एटीट्यूड के बारे में जानने में हेल्प मिलती है। इसका अगला objective है accessing the candidate's strong and weak points to determine their training requirements. मतलब उस कैंडिडेट को कितनी ट्रेनिंग की ज़रूरत है या आगे पड़ सकती है, तो इसके बारे में भी जानने में हेल्प मिलती है। उस कैंडिडेट के स्ट्रॉन्ग और वीक पॉइंट्स क्या-क्या हैं, इनका आकलन किया जाता है, इनका पता लगाया जाता है।
अगर उस कैंडिडेट की स्ट्रेंथ ज़्यादा है, वीकनेस उसकी कम है, तो उसका सिलेक्शन करके उनकी वीकनेस को कम किया जाता है। इसका नेक्स्ट और लास्ट objective है verifying if a candidate is a right fit for the company culture and work ethic. मतलब यह पता लगाना कि वह कैंडिडेट उस कंपनी के काम करने के जो तरीके हैं उसके लिए फिट है या नहीं, क्या वह कंपनी में अच्छे से काम कर सकता है, यानी इसको वेरीफाई करना interview का मेन objective होता है। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही, यही कुछ पॉइंट्स थे इंटरव्यूज़ के ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। उम्मीद करता हूँ अब आप इंटरव्यूज़ की मीनिंग, डेफिनेशन और इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो हमारी होगी वो भी इसी interview के बारे में ही होगी। उस वीडियो में हम समझेंगे कि इस interview की किस तरीके से हम तैयारी कर सकते हैं, उसकी प्रिपरेशन हम किस तरीके से करते हैं। तो आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल से जुड़े रहें। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.